दोस्तों, भारत के हत्यारों के जखीरे में बेहत भयानक वेपन्स शामिल हैं, लेकिन इनमें से अगनी सीरीज की मिसाइलें बेहत घातक मानी जाती हैं, इसकी वज़ा ये है कि ये मिसाइलें परमाणू हमला करने में सक्षम हैं, इनमें से अगनी 5 सबसे ताकतवर मिसाइल है जिसकी जद में बीजिंग और पूरा पाकिस्तान आता है इस मिसाइल को चीनी किलर मिसाइल कहा जाता है भारत ने इसे MIR की तकनीक से लैस किया है जिसकी वजह से मिसाइल एक साथ कई टार्गेट को तबाह कर सकती है जब चीन अपनी हद से आगे बढ़ने की कोशिश करता है तब भारत इस मिसाइल का धमाका करके उसे अपनी ताकत दिखा देता है जिसके बाद चीन की सारी अकड निकल जाती है चीन भारत की लगातार बढ़ रही रक्षक शमताओं को लेकर हमेशा रोना पीटना मचाता रहता है लेकिन अमेरिका ने कुछ ऐसा खुलासा कर दिया है जिसके बाद उसकी बेचैनी बढ़ गई है पूरी डवलप्मेंट क्या है आईए जानते हैं आज की इस वीडियो में लेकिन आगे बढ़ने से पहले भारत जिस तरह से अपने हतियारों के जखीरे में बेहत भयानक वेपन्स शामिल कर रहा है उसके लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें क्योंकि आपके लिए यह बस एक सेकंड का काम है लेकिन इस से हमारी बड़ी मदद होती है दरसल भारत अगनी 5 से भी घातक अगनी 6 मिसाइल बनाने में जुट गया है जबकि अमेरिकी सीक्रेट एजेंसी का दावा है कि भारत इस मामले में इतना आगे जा चुका है कि वो 2027 तक इसकी तैनाती कर देगा चीन का चपपा चपपा इसकी जद में आएगा भारत अब दुनिया की महाशक्ती बन चुका है वो दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी एकोनॉमी है जबकि वो दुनिया की सबसे ज्यादा आबादी वाला देश भी है वो सुरक्षा परिशद में वीटो पावर के लिए भी संगर्ष कर रहा है जिसे जबरदस्त समर्थन भी मिल रहा है भारत वैश्विक राजनीती में अपनी धमक बढ़ाने के लिए अब ऐसे हतियार अपने जखीरे में शामिल करना चाहता है जो पूरी दुनिया में शांती कायम करने में सक्षम हो इसके लिए ज़रूरी है नुकलियर पावर से लैस इंटर कॉंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलें भारत के जखीरे में अगनी 5 एक मात्र इंटर कॉंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी भयंकर ताकत के आगे दुनिया कांप उठती है भारत का दावा है कि यह मिसाइल 5000 किलो मीटर की मारक क्षमता रखती है लेकिन चीन का दावा है कि भारत की अगनी 5 की रेंज 8000 किलो मीटर है चीन यह दावा इस वजह से कर रहा है क्योंकि भारत जब भी कोई मिसाइल टेस्ट करता है तो चीन उस मिसाइल की तमाम क्षमताओं को जानने के लिए सीक्रिट तरीके से उसकी निगरानी करता है अब आप सोच रहे होंगे कि अगर भारत की मिसाइल की रेंज 8000 किलो मीटर की है तो वह इसे कम क्यों बताता है? तो इसके पीछे भारत की वैश्विक रणनीती है भारत अपने हतियारों की सीक्रेट किसी को शेर नहीं करना चाहता है क्योंकि इससे दुश्मन इसका डिफेंस तैयार कर सकता है जबकि ज्यादा रेंज की मिसाइलों की वजह से अंतर राष्ट्रिय दबाव भी बढ़ जाता है जब भारत ने पहले परमानू टेस्ट किया था तो लंबे वक्त तक भारत को तमाम प्रतिबंधों को जहलना पड़ा था लेकिन अब भारत ने वैश्विक राजनीती में जबरदस्त पैठ बना ली है फिर भी मिसाइल टेस्ट के बाद अमेरिका सहित यूरोप प्रतिबंधों का दबाव जरूर बनाएंगे इसी वजह से भारत अपनी अगने 6 को सीक्रेटली तैयार कर रहा है जो कई मामलों में अगने 5 से बेहद एडवांस है इसकी मारक शमता तो भयानक है ही लेकिन यह बेहद पतली होगी जिसकी वजह से इसे कहीं भी तैनात करने में बेहद आसानी होगी अगने मिसाइल को MIRV तकनीक से लैस किया गया है इसका मतलब है कि यह मिसाइल एक साथ कई परमानू हत्यारों के अलग-अलग लक्षियों पर हमला कर सकती है इसकी रेंज 10,000 किलोमीटर से भी ज्यादा होगी जिससे भारत, अमेरिका, यूरोप और आस्ट्रेलिया जैसे देशों में भी जरूरत पढ़ने पर हमला करने में सक्षम हो जाएगा वैश्विक ताकत बनने की दिशा में यह बहुत बड़ा कदम होगा इस मिसाइल में काम्याभी के बाद यूरोप अमेरिका का भारत के लिए नजरिया बदल जाएगा मतलब पूरी दुनिया के दिलों में भारत की ताकत की धमक कायम हो जाएगी इस मिसाइल को कई प्लेटफॉर्म से लॉंच किया जा सकेगा जिससे इसे छुपने और दुश्मन से बचाने में भी आसानी होगी आधुनिक नेविगेशन तकनीक और एडवांस गाइड़ सिस्टम का इस्तिमाल करने की वजह से अगनिसिक्स दुश्मन के ठिकानों पर अत्यधिक सठीकता से वार करने में सक्षम है यह प्रिसिजन अटैकिंग की क्षमता से लैस है यह मिसाइल तीन टन तक का पेलोड ले जा सकेगी तीन टन के परमानू हत्यार का मतलब है कि दुश्मन देश में शहर का शहर खाक में मिल जाएगा यह मिसाइल जमीन के साथ साथ सब मरीन से भी लौंच की जा सकेगी इस मिसाइल तमाम अंतर राष्ट्रिय दबावों से बचने के लिए भारत इसे 9000 की रेंज में टेस्ट करेगा जिससे मिसाइल की तमाम क्षमताओं का वैल्यूएशन किया जा सकेगा भारत इस मिसाइल के टेस्ट पर कोई अंतर राष्ट्रिय दबाव ना आए इसके लिए अमेरिका के साथ सेटलमेंट करने में भी लगा हुआ है अमेरिका इसके लिए राजी इस वजह से हो जाएगा क्योंकि इस मिसाइल के भारत के जखीरे में शामिल होने से सबसे ज्यादा टेंशन चीन को होगी Agnesix को लेकर भारत की सीग्रेट तैयारियों से चीन इस कदर पागल है कि वो इसे लेकर UN में भी रोना रो चुका है लेकिन फिलहाल किसी के पास इसे लेकर कोई सबूत नहीं है इसी वजह से इसे लेकर भारत पर कोई दबाव नहीं बन पाया है अगर भारत की इस मिसाइल को लेकर अमेरिका कोई सवाल खड़े भी करता है तो इसके जवाब में भारत का सीधा सवाल ये होगा कि जब चीन ने इतनी ताकतवर मिसाइल बनाई है तो भारत क्यों नहीं बना सकता है वहीं पाकिस्तान भी अपनी परमाणू मिसाइलों की ताकत और रेंज बढ़ा रहा है फिर उस पर बैन क्यों नहीं लगाया जाता है अगनि सिक्स को लेकर भारत लंबे वक्त से प्लानिंग कर रहा है पहले भारत इस मिसाइल का 2017 में टेस्ट करने वाला था लेकिन कई वजहों से तब यह तैयार नहीं हो पाई थी जबकि कई एक्सपर्ट्स का दावा यह भी है कि भारत ने इस मिसाइल का टेस्ट कर लिया है भारत के सीरीज की मिसाइलों में भी तमाम तकनीकों का इजाफा कर रहा है वहीं भारत सूर्य मिसाइल पर भी काम कर रहा है माना जा रहा है कि सूर्य मिसाइल अगनी 6 से भी कई गुना घातक होगी जबकि इसकी रेंज 16,000 किलोमीटर तक हो सकती है इतनी लंबी दूरी की मिसाइलें जब भारत के जखीरे में शामिल हो जाएंगी तो भारत का जलजला बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा दुनिया का कोई भी देश भारत के खिलाफ जाने से पहले कई बार सोचेगा जबकि दुश्मन चीन का दम निकल जाएगा भारत ऐसी घातक मिसाइलें तयार करने के साथ साथ अपना ताकतवर डिफेंस सिस्टम भी तयार कर रहा है जिससे अगर कभी उस पर इसराइल जैसा हमला हो तो वो उसे आसानी से इंटरसेप्ट कर सके हालांकि मौझूदा वक्त में भी भारत की डिफेंस तकनीक बहुत हाई है भारत रूस के S-400 से लेकर प्रिफ्वी और आकाश डिफेंस सिस्टम का इस्तेमाल कर रहा है इनकी क्षमताओं में जबरदस्त इजाफा किया गया है वही भारत हाईपरसॉनिक मिसाइलों को नाकाम करने के लिए भी ताकतवर इंटरसेप्टर मिसाइल तयार कर रहा है प्रोजेक्ट कुश के तहत 350 किलोमीटर की रेंज में हर खत्रे को नाकाम करने का हत्यार तयार किया जा रहा है जबकि भारत के जखिरे में जल्द ही हाइपरसॉनिक मिसाइल शामिल होने वाली है भारत एक साथ कई हाइपरसॉनिक मिसाइलों के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है वहीं रूस की मदद से ब्रहमोस 2 का भी विकास कर रहा है जिसकी स्पीड 6-7 मैक तक होगी मौजूदा ब्रह्मोस को ही रोकने के लिए चीन पाकिस्तान के पास कोई डिफेंस सिस्टम नहीं है ऐसे में ब्रह्मोस 2 की एंट्री चीन का कलेजा कमपा देगी तो दोस्तों भारत के मिसाइलों के जखीरे में शामिल होने वाले इन भयानक ब्रह्मास्त्र और अगने सिक्स पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताए